हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class seven book R S Aggarwal chapter twenty mensuration exercise twenty E question one से सॉल्व करेंगे। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम Question 1 to 7 ही सॉल्व करेंगे। स्टूडेंट्स, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप Class-7 के अगर और चैप्टर्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। Class-7 की प्लेलिस्ट में जाकर भी आप चैप्टर को देख सकते हैं अगर आप किसी चैप्टर की वीडियो देखना चाहते हैं। Class-6 की बुक RS Aggarwal की वीडियो का प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। Question 1 है, find the circumference of a circle whose radius is. अब स्टूडेंट, सर्कल कैसे होता है? सर्कल हमारा होता है ऐसे, ठीक है ना। अब ये सरकमफ्रेंस क्या होता है? सरकमफ्रेंस जो है पेरीमीटर को ही बोलते हैं। जैसे हमारा यहाँ पर स्क्वायर का अपने पेरीमीटर निकालना है तो क्या करते थे, इसको हम ऐड करते थे, ये सारी साइड्स को हम ऐड करते थे ना, तो ये हमारा क्या होता है, पेरीमीटर होता है। उसी तरह जो सर्कल का इस सबको, इस पार्ट को हमने मेजरमेंट करना है, ठीक है। तो सरकमफ्रेंस सर्कल के इसको सरकमफ्रेंस कहते हैं, जो क्या पेरीमीटर ही होता है, ठीक है। तो इस इसको हमने सॉल्व करना है, यहाँ पर सरकमफ्रेंस को हमने निकालना है। और पर सरकमफ्रेंस में जैसे रेडियस होता है, रेडियस क्या होता है, जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक ये क्या होता है, हाफ रेडियस होता है। और ये यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर इसको मिला दे तो ये क्या बनेगा, डायमीटर बन जाएगा। तो डायमीटर को हम कह सकते हैं टू आर, ठीक है ना। वन आर ये वाला हो गया और वन आर ये वाला हो गया, तो ये टू आर मिलकर क्या बन गए, एक डायमीटर बन गया, ठीक है। अब स्टूडेंट, जो सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल का फार्मूला क्या होता है, टू पाई आर, ठीक है। तो ये टू तो हो गया हमारे पास, क्या है, दो रेडियस है, दो रेडियस है तो यहाँ पर हमारे पास टू आ गया, ठीक है। और पाई क्या होता है, पाई एक ग्रीक वर्ड है जिसकी वैल्यू twenty two point upon seven है और इसको थ्री पॉइंट वन अगर डेसिमल में कन्वर्ट करते हो थ्री पॉइंट वन फोर होती है, ठीक है स्टूडेंट। अब ये पाई हमने क्यों यूज़ करते हैं, जब आप ये सरकमफ्रेंस इसको आप निकालोगे ना, उसको ये डायमीटर से डिवाइड करोगे तो उसकी जो वैल्यू है वो थ्री पॉइंट वन फोर आएगी। किसी भी किसी भी सरकमफ्रेंस को आप डायमीटर से डिवाइड करोगे तो उसकी वैल्यू क्या आएगी, थ्री पॉइंट वन फोर आएगी। तो इसलिए यहाँ पर जो है पाई यहाँ पर फार्मूला में लिखते हैं। और यहाँ पर हमारे पास ये पाई की value by twenty two point upon seven भी हो सकती है और three point three point one four भी हो सकती है, ठीक है। जो आपको वैल्यू दी होगी आपने उसको यूज़ करना है। अगर आपके पास वैल्यू नहीं दी है तब आप ट्वेंटी टू अपॉन सेवन को यूज़ कर सकते हैं।
स्टूडेंट्स, अब हमारे पास ये था आगे सरकमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल, ठीक है, जहाँ पर हमें रेडियस दिया हुआ है, ठीक है। अब अगर आप ये डायमीटर निकालना चाहते हैं तो स्टूडेंट्स आप ऐसे भी कर सकते हैं, यहाँ पर सिर्फ आप पाई डी का ही फार्मूला लगा सकते हैं डायमीटर को निकालने के लिए, ठीक है। जब ये क्वेश्चंस आएंगे तब मैं आपको समझाऊंगी, क्योंकि जो डायमीटर क्या होता है ये टू आर ही होते हैं, ठीक है। तो इसलिए हम डायमीटर, जब हमने डायमीटर दिया हो तो सरकमफ्रेंस निकालना है सर्कल का, तो सिर्फ पाई डी ही यूज़ कर सकते हैं। वैसे हम इस फार्मूले को लगाकर इससे क्या होगा, हमारा रेडियस आ जाएगा और जो रेडियस आएगा उसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा डायमीटर आ जाएगा। तो ये जब हमारे पास क्वेश्चन आएंगे तो मैं आपको ये बता दूंगी। और उस ये तो हो गया हमारे इस पार्ट को निकालने के लिए, सरकमफ्रेंस को निकालने के लिए। अब स्टूडेंट जो सर्कल का एरिया क्या होता है, हमने अंदर का एरिया निकालना है तो इसका फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। ये आगे जब क्वेश्चंस में आएंगे तब मैं आपको और डिटेल में कर, कर, समझा दूंगी। अभी हम पार्ट वन करते हैं। पार्ट वन में क्या है, find the circumference of a circle whose radius is 28 centimetre. अब यहाँ पर रेडियस कितना दिया हुआ है, 28 सेंटीमीटर, ठीक है। हमने क्या निकालना है, सरकमफ्रेंस को निकालना है, ठीक है। अब सरकमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल, ये मैंने अभी आपको बताया था क्या होता है, टू पाई आर होता है सरकमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल, ठीक है। टू कैसे आया, क्योंकि यहाँ पर दो जो है रेडियस होते हैं, तो इसका फार्मूला है टू पाई आर. तो यहाँ पर टू, यहाँ पर हमारे पास पाई की वैल्यू यहाँ पर ट्वेंटी टू अपॉन सेवन बोला है, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लेनी है, तो हमने ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, जब बीच में कोई साइन नहीं होता उसका मतलब मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई आर की वैल्यू रेडियस कितना दिया है ट्वेंटी एट। अब इसको काट देते हैं, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट। अब हम मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर को ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई किया हमारे पास आया एट्टी एट, और एट्टी एट को टू से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया, टू एट ज़ा सिक्सटीन, सिक्स वन कैरी वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स। तो इसका जो पेरीमीटर कितना आ गया वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर। यहाँ सेंटीमीटर में दिया है वही आपने यहाँ पर यूनिट्स को लिखना है। अब हम पार्ट टू करेंगे। पार्ट टू में रेडियस दिया हुआ है one point four metre, one point four metre, ठीक है। सरकमफ्रेंस निकालना है इसका, तो circumference of circle two pi r, ठीक है, टू मल्टीप्लाई यहाँ पर ट्वेंटी टू अपॉन सेवन और आर की जगह क्या जाएगा, वन पॉइंट फोर। स्टूडेंट्स, इसको क्वेश्चन को इजी बनाने के लिए मैं हमेशा आपको यही सजेस्ट करती हूँ कि आप यहाँ पर टेन लिख दें। अगर देखो यहाँ पर सेवन टू ज़ा फोर्टीन, वैसे टू पे कट जाएगा, अगर आप कर सकते हो, अगर आपको मुश्किल लगता है तो डेसिमल को हटा के अपॉन टेन कर दे और फिर देख लें किस पे कटता है, तो उससे फिर हम मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा आंसर आ जाएगा। या यहाँ पर वन पॉइंट फोर है, आपको पता है सेवन टू ज़ा फोर्टीन होता है, टू आया, डेसिमल के बाद वन डिजिट है तो हमारे पास पॉइंट टू आ जाएगा, ठीक है ना, सेवन तो पॉइंट टू आ गया। तो अगर आप यहाँ पर ऐसे करना चाहते हो तो ऐसे कर दीजिए, नहीं तो आप डेसिमल लगा के उसको आप काट दीजिएगा, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करते हैं, ट्वेंटी टू टू ज़ा फोर्टी फोर, फोर्टी फोर टू ज़ा एट्टी एट। अब यहाँ डेसिमल के बाद वन डिजिट है तो वन डिजिट छोड़ के डेसिमल लगा दिया तो एट पॉइंट एट मीटर, यहाँ पर मीटर है तो यहाँ पर भी मीटर लगाना है। तो ये सर्कमफ्रेंस किस कितना आ गया, एट पॉइंट एट मीटर। सुनिए, अब Question 2 है, find the circumference of a circle whose diameter is. अब यहाँ पर डायमीटर दिया हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास डायमीटर क्या है, thirty five centimetre. Circumference of a circle, अगर डायमीटर दिया हो तो सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल क्या होता है, पाई डी, पाई डी। देखो टू पाई आर क्या होता है, मतलब कि दो रेडियस होते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर हमारे पास सिर्फ एक डायमीटर दिया हुआ है, अगर आपने देखो अगर टू पाई आर का फार्मूला लगाओगे तो आप क्या करोगे, डायमीटर को टू से डिवाइड करोगे तो हमारा क्या आ जाएगा, वो क्या बोलते हैं, रेडियस आ जाएगा। फिर आप टू पाई आर का फार्मूला लगा सकते हो, ठीक है। अदरवाइज आप पाई डी करके सीधा आप लगा दोगे तब भी आपका क्वेश्चन ठीक होगा। तो पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन और यहाँ पर कितना है थर्टी फाइव, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, और इसको हमने ट्वेंटी टू को फाइव से मल्टीप्लाई किया, कितना आ जाएगा, two ten zero one carry, five two ten eleven, one hundred ten centimetre आ गया। देखो अगर आपने यहाँ पर टू पाई आर वाला फार्मूला लगाओगे तो पहले क्या करना पड़ेगा आपको, डायमीटर को रेडियस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो रेडियस में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, थर्टी फाइव को टू से डिवाइड करोगे, ठीक है ना। या तो सीधा यहाँ पर फार्मूले में ही पुट कर सकते हो। फिर आपने क्या करना है, ये थर्टी फाइव अपॉइंट टू आ गया, रेडियस आ गया हमारे पास, ठीक है। या तो यहाँ पर आप काटना चाहते हो तो काट दो, नहीं तो सीधा फार्मूले में फिट कर दो इसको। अब सरकमफ्रेंस क्या होता है, टू पाई आर होता है, two multiply twenty two upon seven, ठीक है, मल्टीप्लाई आर कितना आ गया, थर्टी फाइव अपॉन टू, ये टू से टू कट गया, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ट्वेंटी टू को फाइव से मल्टीप्लाई किया, वन हंड्रेड टेन सेंटीमीटर आ जाए, ठीक है। ये इसमें आपको क्या है, पहले रेडियस निकालना पड़ेगा और यहाँ पर सीधा आप डायमीटर की वैल्यू लगा दोगे तो आपका आंसर सेम आ जाएगा। अब इसी तरह पार्ट टू है हमारे पास फोर पॉइंट नाइन मीटर। अब पार्ट टू में डायमीटर कितना दिया हुआ है, फोर पॉइंट नाइन मीटर, ठीक है। तो सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल वही पाई डी, ठीक है। आप दोनों तरीके से कर सकते हैं, इसका पहले रेडियस निकाल लो या तो ये आप ये सीधा डायमीटर वाला फार्मूला लगा के सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पर आ गया 4.9 डायमीटर। अब स्टूडेंट्स मैं इसको काटूंगी तो सेवन सेवन से फोर्टी नाइन होता है, यहाँ पर मेरा सेवन आया, ठीक है। अब यहाँ पर डेसिमल के बाद वन डिजिट है, हम एक डिजिट छोड़ के डेसिमल लगा दिया तो पॉइंट सेवन आया। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर वन कैरी, सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस वन फिफ्टीन। अब हमने डेसिमल भी लगाना है तो डेसिमल वन डिजिट के बाद लगाएंगे, वन डिजिट छोड़ के डेसिमल लगा दिया तो कितना आ जाएगा हमारे पास फिफ्टीन पॉइंट फोर मीटर। फ्रेंड्स अब हम Question 3 करेंगे। Question 3 है find the circumference of a circle of radius 15 centimetre. पर यहाँ पर पाई की वैल्यू 3.14 दी हुई है, ठीक है, कुछ नहीं है ये, यहाँ पर बस वही आपने, अ, पाई टू पाई आर का फार्मूला लगा देना है। तो Question 3 find the circumference of a circle, तो रेडियस कितना है 15 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर सरकमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल कितना आ गया टू पाई आर, और यहाँ पर टू पाई की वैल्यू यहाँ पर 3.14 दी हुई है, अब मल्टीप्लाई 15, ठीक है। अब यहाँ पर हमने कुछ नहीं, आप सीधा इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब 15 को 2 से मल्टीप्लाई कर दो, पहले इजी इजी जो होता है उसको कर लो। 15 टू ज़ा कितना होता है 30, अब यहाँ पर 30 आ गया। अब 3.1 को 3 से मल्टीप्लाई कर दो सीधा, तो यहाँ पर पहले 0 लगा लेते हैं क्योंकि 30 है ना यहाँ पर। अब थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, टू वन कैरी, थ्री वन ज़ा थ्री प्लस वन फोर, थ्री फोर ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है। अब हमने क्या करना है, यहाँ पर 2 डिजिट के बाद डेसिमल था 1 2, तो हमने 2 डिजिट छोड़ के डेसिमल लगा दिया, तो हमारे पास कितना आ गया 94.2 सेंटीमीटर। अब हम Question 4 करेंगे। Question 4 में क्या है, find the radius of a circle whose circumference is 57.2 centimetre. अब यहाँ पर क्या करना है, हमने रेडियस को निकालना है, सरकमफ्रेंस दिया हुआ है, ठीक है। हमने क्या फाइंड करना है, रेडियस को हमने फाइंड आउट करना है। सरकमफ्रेंस कितना है, सरकमफ्रेंस कितना है सिक्सटी थ्री, सॉरी ये 57.2 सेंटीमीटर, 57.2 सेंटीमीटर। तो सीधा हम फार्मूला लगा देते हैं सरकम, सीधा एक सबसे इजी मेथड ये है, आपने यहाँ पर फार्मूला लगा देना है सर्कल का, ठीक है। वो क्या होता है टू पाई आर होता है। अब यहाँ पर हमारे पास क्या दिया, सरकमफ्रेंस के नीचे सरकमफ्रेंस लिख देंगे 57.2, ठीक है, इक्वल टू यहाँ पर 2, यहाँ पर पाई की वैल्यू 22/7, और यहाँ पर रेडियस हमने निकालना है, ठीक है। अब आप यहाँ पर क्या करते हैं, रेडियस निकालना है तो देखो या तो इसको मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाई करके भी आपको काटना पड़ेगा, तो सीधा आप ऐसे करो, इसको मल्टी, इसको सेम ऐसे ही आपने एज इट इज़ लिख देना है। तो यहाँ पर हमें आर की वैल्यू निकालनी है, रेडियस को निकालना है, तो ये फिफ्टी सेवन पॉइंट टू आएगा। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा क्या रेसिप्रोकल हो जाएगा, सेवन ऊपर आ जाएगा हमारे पास और टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी टू नीचे आ जाएगा, ठीक है। अब आप इसको डेसिमल को भी इजी करने के लिए डेसिमल को हटा दो, तो यहाँ पर डेसिमल के बाद वन डिजिट है तो टेन लिख देंगे यहाँ पर। अब हम इसको काट देंगे, अब ये किस पे कट जाएगा, अब ये इलेवन के टेबल में कट जाएगा, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, ठीक है। और यहाँ पर एक मिनट, फोर्थ में नहीं, फोर्थ में वैल्यू नहीं दी हुई है, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लिख सकते हैं हम, ठीक है। जैसे यहाँ पर थ्री पॉइंट वन फोर दी हुई थी ना पाई की वैल्यू, अगर वो दी है तो हमने वो ही लिखनी है, अदरवाइज हमारा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो अब इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, अब किस पे कट जाएगा, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, रिमाइंडर टू ट्वेंटी टू, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, ठीक है। अब ये फिर टू के टेबल में कट जाएगा, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अब ये फिर टू के टेबल में कट जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स। तो हमारे पास क्या आ गया, थर्टीन मल्टीप्लाई सेवन। ये मैं लिख रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए, आप तो यहाँ पर सीधा मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अपॉन टेन आ गया, ठीक है ना। अब ये किसी पे नहीं कट रहा, तो हम थर्टी मल्टीप्लाई सेवन किया तो कितना आ जाएगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, वन टू कैरी, सेवन वन ज़ा सेवन प्लस टू नाइनटीन, नाइन्टी वन अपॉन टेन आ गया। अब सुनिए यहाँ पर टेन है तो यहाँ पर वन ज़ीरो है, तो हम एक डिजिट छोड़ के डेसिमल लगा देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, नाइन पॉइंट वन सेंटीमीटर। तो रेडियस कितना आ गया हमारे पास, nine point one centimetre. Student question five में क्या करना है, डायमीटर को निकालना है, सरकमफ्रेंस दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम जो डायमीटर है तो पाई डी का सरकमफ्रेंस निकाल के इसको निकाल सकते हैं। तो डायमीटर को हमने क्या करना है, फाइंड आउट करना है। सरकमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल कितना होता है, सरकमफ्रेंस कितना दिया हुआ है, सिक्सटी थ्री पॉइंट एट मीटर। अब हम इसका फार्मूला लगा देंगे, सरकमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल कितना हो जाएगा, पाई डी, सरकमफ्रेंस के नीचे सरकमफ्रेंस लिख देंगे और पाई की वैल्यू होती है twenty two point seven D. अब हमने डायमीटर को निकालना है तो D equal to sixty three point eight multiply seven upon twenty two आ गया। अब स्टूडेंट डेसिमल को हटा दिया, क्वेश्चन इससे क्या होता है हमारा इजी हो जाएगा काटना, ठीक है। अब टू के टेबल में काटेंगे, टू फाइव ज़ा टेन, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू, रिमाइंडर वन एटीन, टू नाइन ज़ा एटीन। आगे ये किस पे कटेगा, ये ट्वेंटी इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, अगर इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू तो थर्टी टू में से थर्टी वन को लेस किया तो नाइन आ जाएगा, नाइन्टी नाइन। हाँ, इलेवन के टेबल में कट जाएगा, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, तो यहाँ पर इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, थर्टी में से हमने ट्वेंटी टू को लेस किया तो हमारा रिमाइंडर बचा नाइन, तो ये बन गया नाइन्टी नाइन, तो इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन। अब हमने ट्वेंटी नाइन को सेवन से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। आप सीधा यहाँ पर मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लाई सेवन कितना है, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, थ्री सिक्स कैरी, ठीक है। सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस सिक्स ट्वेंटी, नीचे फाइव टू ज़ा टेन। अब नीचे हमारे पास बेस में क्या है, बेस नंबर है नीचे टेन है, तो हम क्या करेंगे, एक जीरो छोड़ के, एक डिजिट छोड़ के, क्योंकि एक ज़ीरो है ना, तो एक डिजिट छोड़ के हम डेसिमल लगा देंगे, तो हमारे पास कितना आएगा, ट्वेंटी पॉइंट थ्री मीटर। यहाँ पर मीटर में दिया है तो हमारे पास जो डायमीटर भी हमने ट्वेंटी पॉइंट थ्री मीटर ही लिखना है। डायमीटर कितना आ गया, ट्वेंटी पॉइंट थ्री मीटर। इस तरह स्टूडेंट्स हमने Question 5 को सॉल्व करना है। Question 6 में है the circumference of a circle exceeds its diameter, ठीक है, मतलब कि सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल जो है एक्सीड मीन्स कम है, तो इट्स डायमीटर, तो माइनस का साइन आएगा, तो यहाँ पर कितना है, थर्टी है, ठीक है। जो एक्सीड है वो थर्टी से, जो सर्कमफ्रेंस है वो डायमीटर से थर्टी कम है, ठीक है। तो हमने इसका रेडियस निकालना है। तो स्टूडेंट्स अब हमें पता है सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल क्या होता है, टू पाई आर, और डायमीटर क्या होता है, मतलब कि टू आर होता है। तो हम चलो पहले क्वेश्चन को लिखते हैं, यहाँ पर सॉल्व करते हैं, ठीक है। सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल क्या होता है, ऑफ अ सर्कल, ठीक है, यहाँ पर टू पाई आर होता है। अब हम डायमीटर, क्योंकि हमारे पास वैल्यू नहीं दी हुई, तो डायमीटर क्या होता है, डायमीटर मैंने बताया था स्टार्टिंग में, जो डायमीटर होता है, जैसे ये पूरा है तो ये, ये ऐसे होता है ना डायमीटर, ये डायमीटर, तो ये एक ये आर हो गया, ये एक आर हो गया, तो मतलब कि टू आर होता है, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है, जो सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल है, मतलब कि टू पाई आर है, वो डायमीटर से थर्टी एक्सीड है, मतलब कि थर्टी कम है, तो minus two R equal to thirty, ठीक है ना। अब हमने स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या कॉमन है, हमने देखना है यहाँ पर कॉमन क्या है, टू और आर कॉमन है, यहाँ पर भी टू और आर कॉमन है, टू आर हमने यहाँ पर बाहर निकाल दिया। अब यहाँ पर क्या रह गया, टू आर से टू आर कट गया, तो यहाँ पर पाई रह गया हमारे पास, माइनस, और ये टू आर से टू आर कट गया तो यहाँ पर क्या आ गया, वन आ गया, ठीक है, इक्वल टू थर्टी।
ठीक है, समझ आया। यहाँ पर हमने जो कॉमन था टू और आर कॉमन था, क्योंकि यहाँ पर भी टू आर है, उसको हमने ब्रैकेट के बाहर लिख दिया। और यहाँ से देखो ये दोनों कट गया टू आर, यहाँ पर पाई रह गया, जो वैल्यू रहेगी वो हम यहाँ पर लिखेंगे। अब यहाँ पर क्या है, टू are to are cut गया तो यहाँ पर वन रह गया, तो यहाँ पर हमने वन लिख दिया। अब यहाँ पर हमारे पास पाई की वैल्यू करते हैं twenty two upon seven minus one equal to thirty. अब हम इसको ब्रैकेट को सॉल्व कर लेंगे, टू आर, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, सेवन आया, ट्वेंटी टू, अब यहाँ पर माइनस तो सेवन आएगा, क्योंकि एलसीएम ले लिए हम यहाँ पर, तो टू आर, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा हमारे पास, ट्वेंटी टू में से सेवन लेस किए तो ट्वेल्व में से सेवन लेस किया सिक्स, सिक्सटीन अपॉन सेवन आ गया इक्वल टू थर्टी। ठीक है, ट्वेंटी टू में से हमने सेवन लेस किया है, ट्वेल्व में से सेवन लेस किया फिफ्टीन, तो यहाँ पर हमारे पास फिफ्टीन आया। ठीक है, अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, फिफ्टीन को टू से मल्टीप्लाई किया, थर्टी अपॉन सेवन आर आ गया इक्वल टू थर्टी। अब आर की वैल्यू निकाल देंगे तो थर्टी और यहाँ पर रेसिपल हो जाएगा सेवन अपॉन थर्टी, थर्टी से थर्टी कर गया तो हमारे पास आर कितना आ गया सेवन। ठीक है, अब यहाँ पर किस में दिया हुआ है, ये सेंटीमीटर में दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे सेवन सेंटीमीटर, क्योंकि ये हमें कैसे पता चला, यहाँ पर थर्टी सेंटीमीटर है ना, तो यहाँ पर हमारे पास सेवन सेंटीमीटर रेडियस आ गया, तो radius of a circle is, is seven centimetre. Question seven है, the ratio of the radii of two circle is five is to three. अब सुनो, ये रेडाई लिखा है तो इसका मतलब ये रेडियस ही है। ये कहते हैं कि जो दो सर्कल हैं, मतलब कि दो सर्कल हैं, ठीक है, एक सर्कल का क्या दिया हुआ है रेडियस फाइव दिया हुआ है और एक सर्कल का थ्री दिया हुआ है। तो हमने क्या निकालना है, इन दोनों सर्कल का ये सरकमफ्रेंस को निकालना है और उसका रेशियो निकालना है, ठीक है ना। अब सुनो, रेशियो का मतलब क्या होता है, डिवाइड, ठीक है। ये फाइव इज टू थ्री है तो फाइव अपॉन थ्री रेशियो है, ठीक है ना, तभी ये हमारा फाइव, अ, रेशियो थ्री बना। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारे पास जो सरकमफ्रेंस हमने निकालना है, तो सरकमफ्रेंस, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये सर्कल वन मान लेते हैं और इस सर्कल को टू मान लेते हैं। तो circumference of a circle one, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, upon circumference of a circle two, ठीक है ना, क्योंकि हमने रेशियो निकालना है तो रेशियो का मतलब कि डिवाइड ही है, ठीक है। तो अब सर्कल, सर्कल का क्या होगा, इसके वन का क्या होगा, फार्मूला क्या होगा, टू पाई आर होगा और इसका भी टू पाई आर होगा, टू पाई, ये आर वन है और ये आर टू है, मतलब कि सर्कल का, ये आर वन का सर्कल का फार्मूला ये टू पाई है, ये आर टू है, तो ये टू पाई से टू पाई कट गया, तो हमारे पास कितना आ गया R one upon R two. अब रेडियस कितने थे टू सर्कल के, फाइव इज टू थ्री, मतलब कि फाइव अपॉन थ्री थे, तो इसका भी आंसर क्या आ गया फाइव इज टू थ्री। तो circumference of, uh, ratio of circumference of two circles is five is to three. Students, इस वीडियो में हम Question 7 तक ही सॉल्व करेंगे। आई होप आपको हर क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.